और चलिए अब आगे बढ़ेंगे। नए संसद भवन पर अशोक स्तंभ का अनावरण, नए संसद भवन पर राष्ट्रीय चिन्ह का अनावरण और प्रधानमंत्री narendra modi ने अशोक स्तंभ का अनावरण किया। 2000 से ज्यादा कर्मचारियों ने स्तंभ को बनाया है। प्रधानमंत्री स्तंभ बनाने वाले कर्मचारियों से चर्चा करेंगे। नए संसद भवन पर लोकसभा स्पीकर om birla भी मौजूद हैं। तो ये नए संसद परिसर में लोकसभा स्पीकर om birla और तस्वीरें भी आप तक पहुंचा रहे हैं। वैदिक मंत्रोच्चार के बीच में नए संसद भवन पर अशोक स्तंभ का अनावरण और नए संसद भवन पर राष्ट्रीय चिन्ह का अनावरण। प्रधानमंत्री narendra modi ने अशोक स्तंभ पर अनावरण किया है। 2000 से ज्यादा कर्मचारियों ने सामूहिक मेहनत के फलस्वरूप स्तंभ को निर्मित किया है। प्रधानमंत्री स्तंभ बनाने वाले कर्मचारियों से चर्चा करेंगे, उनके मनोबल को बढ़ाएंगे और साथ ही उन्हें धन्यवाद भी प्रेषित करेंगे। और ये तस्वीरें देखिए, ये विशाल अशोक स्तंभ तस्वीरें देखिए, ये तस्वीरें अपने आप में गौरवमयी तस्वीरें हैं। नया संसद भवन और नए संसद भवन पर राष्ट्रीय चिन्ह का अनावरण, अशोक स्तंभ। प्रधानमंत्री narendra modi भी काफी खुश और काफी उत्सुक नजर आए। जो समय इसका अनावरण किया जा रहा था, ये तस्वीरें उस समय की है। विशालतम अशोक स्तंभ और दूर दूर से नजर आता हुआ जब यह अशोक स्तंभ नए संसद भवन से दूर से ही दिखाई देगा, कहीं ना कहीं एक गौरवपूर्ण एक क्षण। और चलिए ज्यादा जानकारी के साथ में दिल्ली न्यूज एडिटर अदिति नागर इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुकी हैं। अदिति, देखिए गौरवमय क्षण ये यकीनन है, नया संसद भवन और नए संसद भवन पर इतना विशालकाय अशोक स्तंभ जिसका अनावरण आज किया गया, क्या पूरी जानकारी फिलहाल इस पर?
बिल्कुल, नए संसद भवन की छत पर लगा विशाल अशोक स्तंभ। और देखिए, नए संसद भवन अपने आप में भारत जैसे देश के लिए एक गौरव की बात है।
जी
अभी तक हम जिस संसद भवन में देश में पिछले 70 सालों में जो फैसले लिए गए, जो विकास हुआ, उसके बाद अब ये नई संसद भवन बन रही है और लगभग इस साल के अंत तक पूरी तैयार हो जाएगी। लेकिन 9,500 किलो के वजन का 6.5 मीटर यानी 6.5 मीटर ऊंचा, और यहाँ देखिए नए भवन जो है उसकी छत पर देखिए प्रधानमंत्री narendra modi ने अनावरण किया। साथ में आपको om birla लोकसभा स्पीकर की साथ उनकी तस्वीरें नजर आई।
जी
प्रधानमंत्री मोदी ने आज सुबह नए संसद भवन की छत पर बने राष्ट्र प्रतीक का अनावरण किया है। उन्होंने नई संसद के काम में जो लगे श्रमजीवी से भी बातचीत करी, उनसे बातचीत करके समझा कि काम कैसा चल रहा है, उनको सराहा, उनके काम को सराहा।
जी
और राष्ट्र प्रतीक जो है उसको कम से कम 95 9500 किलो के कुल वजन के साथ जो कांस्य का बना है और इसकी ऊंचाई 6.5 मीटर है। इसे new parliament building के सेंट्रल स्क्वायर के शीर्ष का कास्ट किया गया है और प्रतीक को सपोर्ट करने के लिए लगभग 6500 किलो वजन वाली स्टील की एक सहायक संरचना का निर्माण भी किया गया है। और विशाल अशोक स्तंभ और इसके सामने प्रधानमंत्री मोदी की तस्वीर देश की राजधानी दिल्ली में आज जो पूरा अनावरण हुआ है, ये ऊपरी तल पर अशोक स्तंभ जो कि भारत का राष्ट्र चिन्ह है उसे लगाया गया है और जिसकी ऊंचाई मैं एक बार फिर अगर दूसरे तरीके से बताऊं तो 20 है और उसके सपोर्ट के भी अलग अलग जो पूरा एक कांस्य का करीबन 6500 किलो के वजन वाला स्टील का पाइप।
जी। बिल्कुल अदिति, देखिए 2000 कर्मचारियों के संयुक्त प्रयास से ये दिन आ पाया है जब ये अनावरण हुआ और इतनी मैं कहूँगी इतनी उत्कृष्ट मूर्ति और इतना उत्कृष्ट ये प्रतिमा जिसका अनावरण हुआ है, उन सभी कर्मचारियों से भी बात करेंगे, यकीनन उन्हें धन्यवाद यहाँ पर प्रेषित करेंगे, मनोबल उनका बढ़ाएंगे प्रधानमंत्री। तो देखिए नया संसद भवन और नए संसद भवन पर अशोक स्तंभ, ये तस्वीरें उस समय के जब अनावरण करने के लिए प्रधानमंत्री narendra modi पहुंचे, loksabha स्पीकर om birla उनके साथ में, और ये देखिए पूरी टीम जिनसे बातचीत करते हुए प्रधानमंत्री narendra modi, आप सोच सकते हैं इस अशोक स्तंभ को देखकर ही कितना समय लगा होगा, कितने अथक प्रयास इसमें गए होंगे। 2000 कर्मचारी जिनके निरंतर दिन और रात की मेहनत के बाद ये दिन संभव हो पाया है और ये एक नया माइलस्टोन, 2000 से ज्यादा कर्मचारी, नए संसद भवन पर अशोक स्तंभ का अनावरण, ये तस्वीरें प्रधानमंत्री narendra modi ट्रिगर खींचकर अनावरण करते हुए, और उसी के साथ नया संसद भवन भी इस साल के अंत तक, जिस तरह से जानकारी सहयोगी ने दी, बनकर तैयार हो जाएगा। नए संसद भवन की छत पर ये विशालकाय अशोक स्तंभ।